Hi everyone, welcome to the class. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं Uniform civil code, जिसे हम शॉर्टकट में UCC भी बोलते हैं। अभी रिसेंटली उत्तराखंड में इसे एनफोर्स भी किया जा चुका है, तो इसको देख लेते हैं। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है और अब तो इसकी रिलेवेंसी और भी ज्यादा बढ़ गई है। तो देखिए, कानून जो है आपके दो टाइप के रहते हैं, civil law and criminal law. Civil law में जो है आपके पर्सनल लॉज आ गए, आपके प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो लॉज हैं, आपके कॉन्ट्रैक्ट हो गया, company laws and so on, ये सब जो है आपके सिविल लॉज के अंदर आते हैं। और क्रिमिनल लॉ जो होते हैं, जो स्टेट के अगेंस्ट होते हैं, जिसमें आपका IPC, CrPC and so on, ये सब आपके क्रिमिनल लॉज होते हैं। अब ये यूनिफॉर्म सिविल लॉ क्या है? सिविल इसके अंदर आता है, it means ये सिविल लॉ से ही रिलेट करता है, बहुत कॉमन है। अब यूनिफॉर्म क्या होता है? यूनिफॉर्म वर्ड को अगर हम समझे, आप जब स्कूल में जाते हैं आपने देखा होगा कि सभी बच्चे जो हैं वो एक ही तरीके की यूनिफॉर्म पहनते हैं। तो यहाँ पर भी ऐसा ही है, जो भी अलग-अलग रिलीजन के अपने पर्सनल लॉज हैं, जिनसे वो marriage, divorce, maintenance, adoption, succession and so on, जिनसे वो रेगुलेट करते हैं पर्सनल लॉ से, उनको जो है साइड कर दिया जाएगा। इंडिया फुल ऑफ डाइवर्सिटी है, हर रिलीजन का अपना एक पर्सनल लॉ है, जैसे हिंदू लॉ हो गया, मुस्लिम हो गया, Christian, Parsi, Jews and so on. तो सभी के अपने पर्सनल लॉ है जिनसे वो रेगुलेट होते हैं, जो उनकी फैमिली के फंक्शंस जो होते हैं, फैमिली से रिलेटेड इश्यूज क्या रहते हैं, मैरिज, डाइवोर्स, जो अभी मैंने आपको बताया, तो वो उनके पर्सनल जो है साइड कर दिए जाएंगे और वो सभी जो है एक ही तरीके के कानून से रेगुलेट किए जाएंगे, मेंटेन किए जाएंगे। वो होगा आपका uniform civil law, uniform civil code भी कह सकते हैं आप, UCC जो है हमारा। अब इसमें कौन-कौन से जो पर्सनल लॉज जो है वो इफेक्ट होंगे, जहां पर भी कोई राइट या कोई ड्यूटी अराइज हो रही है वो आपका Uniform civil code से इफेक्ट होगा। इसका एक एग्जांपल देखिए, जैसे कि हिंदूज में जो है शादी किस तरीके से होती है, अग्नि के फेरे लेकर, लेकिन मुस्लिम में जो है वो एक एज ए कॉन्ट्रैक्ट कबूल है, इस तरह से वो परफॉर्म की जाती है। तो उन चीजों में तो कोई राइट नहीं आता है ना, कोई ड्यूटी नहीं आती है ऐसा। लेकिन शादी से रिलेटेड अगर कोई राइट एंड ड्यूटी अराइज हो रहा है, जैसे मेंटेनेंस का हो गया, लेजिटमेसी का हो गया, वॉइड या वॉइडेबल, इस तरीके से जो चीजें रहती है, उन चीजों पर आपका UCC जरूर इफेक्ट करेगा, क्योंकि जहां पर राइट अराइज हो रहा है या ड्यूटी अराइज हो रही है वो सब आपका UCC से कंट्रोल किया जाएगा, मतलब मेंटेन किया जाएगा। एग्जाम्पल ये भी देखिए, जैसे शादी है, शादी, शादी का रजिस्ट्रेशन करवाना जो है वो मैंडेटरी हो जाएगा। ये सारी चीजें हैं। अभी मैं आपको उत्तराखंड में जो UCC एनफोर्स हुआ है उसका थोड़ा सा डिटेल मैं आपको बताऊंगी, ताकि आपको एक आइडिया हो सके, समझ में आ सके कि UCC के अंदर कौन-कौन से कानून जो हैं वो रखे गए हैं, राइट। अब Uniform civil code, इसका मतलब आप समझ ही गए कि यूनिफॉर्म का मतलब है सभी पर एक तरीके का कानून लगाया जाएगा, सिविल कोड है ये। तो सभी के जो पर्सनल लॉज हैं उनको साइड कर दिया जाएगा। अब इसको बनाने की पावर कहाँ से आ रही है गवर्नमेंट के पास, किसकी ड्यूटी है इस तरह का कानून बनाने की? ऑफकोर्स स्टेट गवर्नमेंट की ड्यूटी रहेगी, सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट भी जो इस तरह का कानून बना सकते हैं, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया पर भी एनफोर्स किया जा सकता है, जरूरी नहीं कि सिर्फ स्टेट में ही होगा। उम्मीद यही की जा रही है कि इलेक्शन होने के बाद जो भी गवर्नमेंट पावर में आएगी, जो भी से मतलब जो बीजेपी गवर्नमेंट आएगी वो UCC को एनफोर्स करेगी, राइट। अब UCC जो है आपके आर्टिकल 44 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है, जो ये कहता है the state shall endeavour to secure for a citizen uniform civil code throughout the territory of India. तो पूरे इंडियन टेरिटरी के लिए एक UCC लाया जाएगा। लेकिन जब आपके कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया तो अब तक ये हुआ क्यों नहीं है? इसका एक रीजन ये है क्योंकि आर्टिकल 44 में है जो आपका DPSP, directive principle of state policy, जो कानून के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है। जैसे कि आपके fundamental rights, they are enforceable by law. अगर आपका फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज होता है तो आप जो है कोर्ट में जाके उसे एनफोर्स करवा सकते हैं। इस वजह से जो है अभी तक जो है ये एनफोर्स नहीं हो पाया है, नहीं लग पाया है। क्यों नहीं लग पाया है? एक रीजन और ये देखिए, क्योंकि आर्टिकल 25 में सभी लोगों को, सभी व्यक्तियों को अपना रिलीजन प्रैक्टिस करने का फ्रीडम है। ये देखिए, freedom of conscience, free profession, practice and propagate of religion. तो अपना वो रिलीजन जो है वो फॉलो कर सकते हैं। तो जैसा मैंने अभी आपको बताया, फंडामेंटल राइट्स जो है they are enforceable by law और DPSP they are not enforceable by law. अगर आप UCC लेकर आते हैं तो आपका फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज होगा, जो अगर अगर एनफोर्स होता है तो यही बोला जाएगा ना कि हमारा फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज हो रहा है, जो आपको राइट देता है कि भी आप अपना रिलीजन जो है प्रोफेशन प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इसका एक भी बहुत मेन रीजन रहा है जिस वजह से UCC अभी तक एनफोर्स ऑल ओवर इंडिया नहीं हो पाया है। बट उत्तराखंड में अभी आ चुका है, फरवरी 2024 में जो है वहां पर वो एनफोर्स हो चुका है। अब हम इसका मीनिंग हम समझ गए हैं, इसको कहाँ से पावर मिल रही है, कहाँ से गवर्नमेंट को जो है पावर मिलती है कि वो ऐसा कानून बनाए। अब हम इससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट केस लॉ हम देख लेते हैं। हम इस वीडियो में सारे वो पॉइंट कवर करेंगे जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ज्यादा डीप डिटेल में जाने की हमें कोई जरूरत नहीं है, एग्जाम पर्पज से हम इसमें देख। सो, यहाँ हम तीन इंपॉर्टेंट लैंडमार्क केसेस हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला तो ये रहेगा मोहम्मद अहमद खान वर्सेस शाहबानो बेगम, 1985 का एक केस है। एक हम सरला मुदगल वाला केस हम डिस्कस करेंगे और एक हम सायरा बानो केस जो ट्रिपल तलाक के बारे में बात करता है वो हम केस डिस्कस करेंगे। तीनों ही बहुत लैंडमार्क और इंपॉर्टेंट केसेस हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, UCC से रिलेटेड। तो सबसे पहले देखते हैं मोहम्मद अहमद खान वर्सेस शाह बानो बेगम 1985 का। अब ये जो हम केस डिस्कस कर रहे हैं इनका ईयर भी आप याद रखिएगा और जो इनमें जजेस जो रहे हैं जिन्होंने डिसीजन जो है, जजमेंट जो है डिलीवर किया है, उनके नाम भी आप याद रखिए। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भी केसेस को सीक्वेंस वाइज अरेंज करिए कि भी अर्लियर टू लेटेस्ट, कि भी कौन सा केस पहले आया, कौन सा न्यूली वन है, तो ईयर वाइज भी अरेंज करने के लिए बोल दिया जाता है, तो ईयर भी याद रखिएगा और जजेस के नाम याद हो जाए तो और भी बहुत अच्छा है, right. So Mohammad Ahmad Khan versus Shah Bano Begum 1985 का एक केस है। इसमें जो मुद्दा रहा वो था मेंटेनेंस का, कि क्या कोई मुस्लिम वुमेन, पर्सनल लॉ है उनके पास ऑलरेडी, बट स्टिल क्या कोई मुस्लिम वुमेन जो है सीआरपीसी के सेक्शन 125 के अंदर मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हैं क्या अपने हस्बैंड से, ठीक है। सो यहाँ पर हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उस टाइम के why we Chandrachud, इन्होंने ये बोला था it was a step towards the UCC. अब इसमें क्या हुआ था, देखिए इस केस का ज्यादा डीप डिटेल मैं आपको यहाँ इस वीडियो में तो नहीं बताऊंगी, क्यों? क्योंकि इस पे एक अलग से पूरी आ, काफी लंबी एक वीडियो हम बना चुके हैं, उसमें मैंने इस केस की सारी डिटेल बताई हुई है। यहाँ पर बस मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके बता देती हूँ। इस केस में क्या होता है कि एक मुस्लिम वुमेन होती है, उसको उसका हस्बैंड जो है डाइवोर्स दे देता है और उसे घर से बाहर निकाल देता है और उसको फिर वो मेंटेनेंस देने से मना कर देता है। तो सबसे पहले वो हाई कोर्ट में अपनी एप्लीकेशन लगाते, पिटीशन फाइल करते हैं, जिसमें कोर्ट जो है उसे ट्वेंटी फाइव रुपीज पर मंथ जो है मेंटेनेंस उसे वो दिलवा देता है। लेकिन बाद में दोबारा से वो कोर्ट में पिटीशन फाइल करते हैं कि भी इस मेंटेनेंस को अमाउंट को थोड़ा सा और बढ़ा दिया जाए, उसमें one seventy five rupees, one seventy nine rupees जो उसके मेंटेनेंस को कर दिया जाता है। तो इस चीज पर जो है उसका जो हस्बैंड है वो सुप्रीम कोर्ट में जाता है और वो ये बोलता है कि आ, मुस्लिम लॉ के, मुस्लिम पर्सनल लॉज के अंडर जो है ये बोला गया है, अगर कोई आदमी अपनी प्रीवियस वाइफ से जिसे वो डाइवोर्स दे चुका है उससे अगर किसी भी तरीके का रिश्ता रखता है, कोई लिंक रखता है, तो वो हराम माना जाता है। और यहाँ पर आदमी जो है अपनी इस प्रीवियस वाइफ को मेंटेनेंस दे रहा है, तो ये एक तरीके का लिंक, एक कनेक्शन बना रहा है उसकी प्रीवियस वाइफ के साथ, जिसकी वजह से ये हराम माना जाता है और वो एंटाइटल नहीं है अपनी इस प्रीवियस वाइफ को मेंटेनेंस देने के लिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज को खारिज कर दिया और जो हाई कोर्ट का जो डिसीजन था मेंटेनेंस का उसको आ, उसको अपहेल्ड कर दिया था, ठीक है। तो इसमें आ, हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो why we Chandrachud है, इन्होंने यही बोला था कि भी ये UCC की तरफ एक स्टेप फॉरवर्ड रहेगा। लेकिन बाद में क्या रहा, ये जो महिला थी शाहबानो बेगम, इसने अपना मेंटेनेंस जो था इसको विड्रॉल कर दिया था, क्योंकि इस पे मुस्लिम पर्सनल लॉ के जो जो मेंबर्स थे, जो लोग थे, उनके एसोसिएशन के जो ये लोग रहे, उसका बहुत ज्यादा प्रेशर है, जिसकी वजह से उसने अपना ये मेंटेनेंस जो है ये विड्रॉल कर दिया। बाद में क्या हुआ, ये 1985 का डिसीजन था, उस टाइम पे कांग्रेस गवर्नमेंट पावर में थी, तो 1986 में जो है एक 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 कानून लेकर आया गया जिसका नाम था the Muslim women protection of rights on divorce act 1986, जिसमें जो है महिलाओं के, मुस्लिम महिलाओं के राइट्स की थोड़ी सी बात की गई थी, लेकिन कुछ चेंज नहीं आया, कोई राइट्स एज सच उन्हें एक्चुअल में नहीं दिए गए थे। वो बस एक मुस्लिम कम्युनिटी को खुश करने के लिए, जिससे जो है ये सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है वो निरस्त हो जाए एक तरीके से, ये इसलिए लाया गया था बेसिकली। बट कोई मेजर इफेक्ट नहीं हुआ। बस मेजर इफेक्ट ये रहा कि Uniform civil code को लाने की और ज्यादा जरूरत महसूस होने लगी, right. Sarla Mudgal versus Union of India 1995 का एक केस था। इसमें क्या होता है कि हिंदू मैन जो है वो पहली शादी करता है हिंदू रीति रिवाज से, लेकिन वो सेकंड मैरिज करने के लिए जो है इस्लाम कबूल कर लेता है, इस्लाम में कन्वर्ट हो जाता है और उसके बाद वो सेकंड मैरिज कर लेता है। तो इसमें क्या इशू बनता है कि whether a Hindu husband can have a second marriage after converting to Islam. क्या एक हिंदू हस्बैंड जो है इस्लाम में कन्वर्ट होने के बाद क्या वो सेकंड मैरिज कर सकता है, क्योंकि मुस्लिम लॉ के अंडर जो है ये एक वैलिड है कि एक आदमी एक से ज्यादा बीवियां रख सकता है। दूसरा इशू था कि whether such a marriage is valid if the first marriage is not dissolve, कि क्या ऐसी शादी वैलिड होगी जबकि उसकी पहली शादी डिसॉल्व नहीं हुई है। तो ये जो केस है आपका टू जजेस बेंच केस रहा आपका, honourable justice Kuldip Singh and justice R M Sahai ने जो है ये मैटर डिसाइड किया था। इसमें कोर्ट ने ये बोला था कि सबसे पहली बात की भी शादी जो है ऑटोमेटिकली डिसॉल्व नहीं होती है। अगर आप हिंदू धर्म से मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट हो जाते हो और सेकंड मैरिज अगर कर लेते हो, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी फर्स्ट मैरिज ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएगी और सेकंड मैरिज जो है वो इनवैलिड, इलीगल ही मानी जाएगी, जबकि आपका पहला जो आपका स्पाउस, आपकी वाइफ जो है वो जिंदा है। तो इसके अंदर जो है हस्बैंड को चार्ज किया गया सेक्शन 494 ऑफ आईपीसी के अंडर जो है, और इसकी सेकंड मैरिज को जो है इलीगल माना गया था कि ऑटोमेटिकली डिसॉल्व नहीं होती है। हस्बैंड पे सेक्शन 494 के चार्जेस लगाए गए और फर्स्ट मैरिज जो है वो वही वैलिड मानी जाएगी, ऑटोमेटिकली डिसोल्यूशन नहीं होता है। अगर डिसॉल्व करनी है पहली शादी तो आपको section 13 of Hindu marriage act के अंडर जो है डाइवोर्स की डिक्री पास होनी चाहिए, तभी आपकी पहली शादी जो है वो डिसॉल्व होगी। तो इसमें जो है ये मैटर डिसाइड हुआ। इसमें जो हमारे जजेस थे, जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे, उन्होंने उस टाइम के जो हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे नरसिम्हा राव, उनको एक एडवाइस दिया था कि it's a peak time to you know to look after that the section 44। Shayara Bano versus Union of India 2017 का एक केस है, बहुत इंपॉर्टेंट केस है और बहुत फेमस केस भी है। इसे ट्रिपल तलाक केस भी बोला जाता है। मुस्लिम लॉ के अंदर आपको अगर पता हो कि तलाक किस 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 तरीके से दिया जाता है, ये उसी का एक फॉर्म है। तलाक ए बिद्दत, जिसे ट्रिपल तलाक बोला जाता है, जिसमें हस्बैंड जो तीन बार तलाक तलाक बोलता है और वो डाइवोर्स हो जाता है। इसे इंस्टेंट तलाक भी बोला जाता है। तो इसके अंदर क्या होता है, हस्बैंड जो है 2016 में एक मुस्लिम आदमी जो अपनी वाइफ को इसी तरीके से तलाक तलाक बोलता है और इंस्टेंटली उसका तलाक हो जाता है। तो ये एक रिट पिटीशन लगाई गई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, बहुत सारे पिटीशंस को क्लब करके जो है इसको डिसाइड किया गया था।
इसमें तीन जो प्रैक्टिसेस हैं उनको चैलेंज किया गया था। तीन प्रैक्टिसेस क्या है? इंस्टेंट ट्रिपल तलाक, जो आपका तलाक ए बिद्दत जो है इसको चैलेंज किया गया था। दूसरा निकाह हलाला, तीसरा पॉलीगैमी। निकाह हलाला होता है कि अगर किसी मुस्लिम व्यक्ति को अपनी प्रीवियस वाइफ के साथ दोबारा से शादी करनी है तो वो कैसे की जाए। तो जो उसकी प्रीवियस वाइफ है पहले वो एक किसी और व्यक्ति के साथ शादी करेगी, उससे डाइवोर्स लेगी, फिर घूम कर वापस से अपने उस पहले पति के साथ फिर से शादी करेगी। ये निकाह हलाला होता है। डायरेक्ट एक बार डाइवोर्स देने के बाद फिर से उसी आदमी से शादी नहीं कर सकती है, उसे किसी और के साथ करनी पड़ेगी शादी, फिर दोबारा से घूमकर वो अपने पहले वाले पति के साथ शादी कर सकती है। पॉलीगैमी, पॉलीगैमी मतलब कि भी एक आदमी जो है एक से ज्यादा बीवियां रख सकता है, जो मुस्लिम लॉ के अंदर जो अलाउड है। तो इन तीन प्रैक्टिसेस को चैलेंज किया गया था। ये आपका कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच रहा, फाइव जजेस बेंच जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कहते हैं। तो हमारे जो जजेस हैं उनके नाम मैंने यहाँ लिख दिए हैं, इनको पढ़ लीजिएगा। बहुत बार जो है जजेस के नाम पूछ लेते हैं या फिर जजेस कोई अगर ऐसी रिलेवेंट स्टेटमेंट देते हैं जजमेंट के अंदर वो लिख देंगे, फिर पूछें कि भाई ये किस जस्टिस जज ने जो है ये बोला था। तो ईयर, जजेस के नाम, ये प्लीज आप याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो व्यू रहा, दो जजेस ने कुछ और कहा और तीन जजेस ने कुछ और कहा, मेजोरिटी अलग थी और जो आपके दो जजेस थे उन्होंने क्या कहा वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे सीजेआई जगदीश कहर और जस्टिस अब्दुल नजीर ने क्या बोला कि कानून जो है कहीं पर भी जो एसेंशियल प्रैक्टिस होती है रिलीजन की उसमें इंटरफेयर नहीं करता है, और ये जो प्रैक्टिसेस जिन्हें चैलेंज किया गया है वो एसेंशियल प्रैक्टिस होती है। आर्टिकल 25 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बोला गया है कि सभी को राइट है अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करने का, प्रोपगेट करने का, जिसमें कोर्ट जो है कहीं पर भी इंटरफेयर नहीं कर सकता है अगर वो एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है। और ये जो काम है, कानून बनाने का काम जो है वो लेजिस्लेचर का है, कानून का, कोर्ट का नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट ने, हमारे दो जजेस ने इस मैटर पे बोला। लेकिन जो मेजोरिटी थी हमारे justice Kurian Joseph and justice Rohinton Nariman and justice U U Lalit, उन्होंने ये बोला कि ये कहीं पर भी एसेंशियल प्रैक्टिस में नहीं आता है, ये आर्बिट्रेरी नेचर का है, क्योंकि राइट टू इक्वालिटी जो फंडामेंटल राइट्स है वुमेन्स का वो इन्फ्रिंज होता है ये इंस्टेंट ट्रिपल तलाक के प्रैक्टिस से, और ये कहीं पर भी एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है। एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस होती क्या है ये थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। जैसे एक एग्जांपल के तौर पर कि आ, सभी का हर रिलीजन के अंदर शादी परफॉर्म करने का तरीका अलग अलग होता है। कोई अग्नि के फेरे लेकर शादी करता है, कोई कबूल है कबूल है बोलकर शादी करता है, ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस हो सकता है। या फिर कोई पूजा किस तरीके से करता है, कोई आग जलाकर पूजा करता है, हवन करके पूजा करता है, कोई बिना मूर्ति के पूजा करता है, ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस होते हैं। इनमें कोर्ट कहीं पर भी इंटरफेयर नहीं करता है। बट जो एसेंशियल नहीं है, जो आर्बिट्रेरी नेचर के है, जो किसी के फंडामेंटल राइट को इन्फ्रिंज करता है, तो उसमें जो है कोर्ट इंटरफेयर कर सकता है। और इस वजह से ट्रिपल तलाक को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया कोर्ट ने। अब ये सब होने के बाद जो है हमारे लेजिस्लेचर ने एक 2019 के अंदर एक कानून आया था जिसमें the Muslim women protection of rights on marriage act 2019 ये एक्ट आया, जिसमें ट्रिपल तलाक को एक ये कॉग्निजेबल ऑफेंस बनाया गया, पनिशेबल ऑफेंस बनाया गया। अगर कोई व्यक्ति ये ट्रिपल तलाक, इंस्टेंट तलाक परफॉर्म करता है तो उसमें उसे तीन साल तक की सजा हो सकती है। और ये जो ट्रिपल तलाक है, ये जो तलाक बिद्दत है, अगर कोई रिटर्न हो, चाहे वो ओरल हो या रिटर्न हो, किसी भी फॉर्मेट में है, वो इलीगल एंड वॉइड ही माना जाएगा। ये आपका था shayra bano versus Union of India 2017 का केस। अब थोड़ा सा मैं आपको उत्तराखंड में जो UCC एनफोर्स हुआ उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। Uniform civil code अब ये कहाँ सबसे पहले एनफोर्स हुआ था? देखिए कोई तो बोलेंगे गोवा में हुआ था। यस, गोवा में जरूर हुआ था, लेकिन वो इंडिपेंडेंस से पहले था। I guess 1867 के अराउंड जो है वहां पर UCC एनफोर्स हो गया था। वो क्यों हुआ था? क्योंकि तब uh, दूसरे बाहर के जो विदेशी लोग थे वो गोवा को डोमिनेट करते थे, वहां उसको रेगुलेट करते थे। तो यहाँ पर अलग अलग रिलीजन होने की वजह से वो सबकी प्रैक्टिसेस को तो नहीं फॉलो कर सकते थे, तो वहां पर UCC एनफोर्स कर दिया गया। तो वो बिफोर इंडिपेंडेंस है गोवा में लागू हो रखा था। तो आफ्टर इंडिपेंडेंस सबसे पहले जो है अभी रिसेंटली उत्तराखंड में इसे एनफोर्स किया गया है। तो क्वेश्चन में अगर आ जाए तो ये ध्यान से देख लीजिएगा, उसमें प्री इंडिपेंडेंस की बात की गई है या पोस्ट इंडिपेंडेंस की बात की गई है। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस पूछ ले तो आप उत्तराखंड बोलिएगा, फरवरी 2024 में, 2024 में जो है इसे एनफोर्स किया गया है UCC. इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि अगर कोई शादी की जा रही है तो सबसे पहले कि शादी की जो मिनिमम एज है 18 साल बालिग होनी चाहिए, 18 साल होनी चाहिए, 21 जो है फॉर the bride groom. तो लड़का और लड़की की जो है एज वो सेट कर दी गई है। और शादी के बाद शादी का रजिस्ट्रेशन जो है वो मैंडेटरी किया गया है। और अगर कोई UCC को फॉलो नहीं करता है तो उसके लिए पनिशमेंट भी दी गई है। और अगर कोई लिव इन रिलेशनशिप में है तो ऐसे रिलेशनशिप का रजिस्ट्रेशन भी मैंडेटरी किया गया है। और इस रिलेशनशिप से अगर बच्चे होते हैं तो वो लेजिटिमेट चिल्ड्रन में कंसीडर किए जाएंगे। ओके, तो ये मुझे सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा। और, और एक इसका वहाँ के जो अ, क्या बोलते हैं, जनजाति वाले जो लोग होते हैं ना, जो जनजाति जो रहते हैं, वो इसका एक्सेप्शन रखा गया क्योंकि उनके लॉज अलग हैं, तो उन पर UCC नहीं लागू होगा। और भी बहुत सारे पॉइंट्स है इसमें, तो बस मैंने एक दो छोटी मोटी चीजें आपको बताई हैं, आ, क्योंकि ज्यादा मेजर नहीं आएगा इसमें, बस इंटरेस्टिंग पॉइंट मैंने आपको बता दिए। तो I hope कि भी आपको ये टॉपिक समझ आया होगा, और अगर किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछिए और वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बहुत जरूरी है। Thank you for watching.